हालेलुया। सभी को जय मसीह की। खुदा आप सबको बहुत बहुत आशीषें दे। हालेलुया। एक मैसेज देना चाहती हूँ आप सभी को कि कई बार लोग क्या है कि यीशु मसीह को, चर्च को एक Babao की तरह इस्तेमाल करते हैं, Babao की तरह यूज़ करते हैं। उन्होंने यीशु मसीह को एक बाबा समझ रखा है। वो कैसे कि अगर आप किसी चर्च में जा रहे हैं और आपका या तो आपके 25 काम परमेश्वर ने कर दिए, लेकिन अगर आपका एक काम नहीं हुआ तो आप ये सोचते हैं यार यहाँ मेरा काम नहीं हो रहा है, चल भाई दूसरी चर्च चलते हैं। आप दूसरी चर्च भी चले जाते हैं, वहाँ भी काम नहीं होता, चल यार दूसरी तीसरी चर्च चले जाते हैं। आपने काम कौन कर रहा है? यीशु मसीह। कोई पास्टर नहीं कर रहा। यीशु मसीह ही पहली चर्च में काम कर रहा था, यीशु मसीह ही दूसरी चर्च में काम कर रहा था, यीशु मसीह ही तीसरी चर्च में भी काम कर रहा है, यीशु मसीह ही काम कर रहा है। हालेलुया। लेकिन कई लोग जो है वो यीशु मसीह को बाबा की तरह यूज़ करते हैं कि चलो भाई आशाराम ने काम नहीं किया, आशाराम बापू जी ने काम नहीं किया, चलो भाई बागेश्वर बाबा जी के धाम चलते हैं, चलो भाई यहाँ काम नहीं हुआ वहाँ चलते हैं। ये गलत है। यीशु मसीह को बाबा मत समझो। अगर जिस चर्च में परमेश्वर ने आपके 25 काम किए ना, तो वो 26वां काम करने की भी ताकत रखता है। हालेलुया। तो प्लीज़ यीशु मसीह को Babao की तरह इस्तेमाल मत करें। यीशु मसीह जिंदा परमेश्वर है। हालेलुया। जिस चर्च में आप जा रहे हैं उस चर्च में ईमानदारी से, वफादारी से उस चर्च के साथ बने रहें, अपने पास्टर्स के साथ बने रहें, वफादार बने रहें, खुदा काम करेगा। आजकल लोगों को जल्दी होती है, यार अब आज ही चर्च आए, आज ही हमारा काम हो जाए। ऐसा नहीं है। अब्राहम की संतान नहीं थी और अब्राहम ने कितने सालों वेट किया। हालेलुया। परमेश्वर काम करता है, पर परमेश्वर अपने समय के अनुसार काम करता है। आपका बच्चा 2 साल का है और आपसे आके कहे पापा मुझे 2000 रुपये दे दो, मुझे चीज़ लेके आनी है, ये 4 साल का है, आप 2000 रुपये का नोट दे देंगे? नहीं। और वही बच्चा 25 साल का हो जाएगा और आपसे मांगे पापा मुझे 10,000 दे दो, तो आप 10,000 देने दे देंगे उसे। हालेलुया। परमेश्वर अब्राहम को पहले संतान दे सकता था, लेकिन परमेश्वर ने क्या बोला कि हे अब्राहम तू सिद्ध होता चला जा। हालेलुया। जो गिफ्ट आपको चाहिए, जो परमेश्वर से आपको अपना काम कराना है, तो उस काम के अनुसार आपको परमेश्वर के अनुसार ढलना होगा। जो परमेश्वर कहता है आपको वो करना होगा। जब आप उस लायक हो जाएंगे, उस चीज़ को लेने के लायक हो जाएंगे, उस गिफ्ट्स को लेने के लायक हो जाएंगे, तो डेफिनेटली परमेश्वर आपको देगा ही देगा। और जिस चर्च में परमेश्वर 25 काम कर सकता है, 30 काम कर सकता है, अनगिनत काम कर सकता है, वो एक काम क्यों नहीं करेगा? करेगा। हालेलुया। तो जिस चर्च में आप हैं उसी में वहीं पे वफादार बने रहें, अपने पास्टर के साथ वफादार बने रहें, जो आपके पास्टर का विज़न है उस विज़न के साथ रहें, ईमानदारी से वही चर्च में रहें। अगर आप ऐसे चर्च को बदलते रहेंगे आप कहीं सक्सेस नहीं हो पाएंगे।
हालेलुया। और ये शैतान की चाल होती है कि तेरा यहाँ काम नहीं हुआ, चलो भाई दूसरी चर्च चलते हैं, अरे यहाँ काम नहीं हुआ, चलो भाई वहाँ चर्च चलते। पहले वो आपको झुंड से अलग करता है और फिर आपको नाश कर देता है। पहले आपको चर्च से अलग करा और फिर वो आपको नाश करता है। हालेलुया। यीशु मसीह ही काम करता है। आप जिस चर्च में हैं वहाँ बने रहें। आमीन। परमेश्वर हर जगह काम करता है। हालेलुया। इसलिए जिस चर्च में है वहाँ बने रहें, जिस पास्टर के साथ है, जिस पास्टर के साथ है आप वहाँ बने रहें। अपने पास्टर के साथ ईमानदार रहें, वफादार रहें, शैतान के भड़कावे में मत आए। चलिए प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, जलाली खुदा, खुदावंद पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए, सुनहरे समय के लिए प्रभु जी। खुदावंद जितने भी जन पिता परमेश्वर मेरे साथ इस प्रार्थना में सहभागी हो रहे हैं पिता परमेश्वर मेरे खुदावंद, शैतान इन्हें भड़काने ना पाए पिता परमेश्वर, शैतान इन्हें भटकने ना पाए पिता परमेश्वर, शैतान इनको भटकाने ना पाए मेरे पिता परमेश्वर। खुदावंद पिता परमेश्वर सही मार्ग सत्य जीवन आप ही हैं पिता परमेश्वर। ये लोग यीशु मसीह तुझे Babao की तरह इस्तेमाल ना करें पिता परमेश्वर। तू यीशु और सच्चा परमेश्वर है, तू कोई बाबा नहीं है मेरे पिता परमेश्वर, तू ही जिंदा परमेश्वर है मेरे पिता परमेश्वर। तुझ पर विश्वास करे, ये कभी निराशा में नहीं जाए पिता परमेश्वर, कभी पिता परमेश्वर मेरे खुदावंद राजाओं के राजा, शैतान की हर एक योजना इनके लाइफ से कैंसिल हो जाए परमेश्वर, तेरी योजना इनके लाइफ में पूरी हो यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में पिता। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। खुदा पे विश्वास करें। चर्च में कोई पास्टर, कोई Prophetess, कोई प्रॉफेट, कोई अपोस्टल, कोई बिशप, ये लोग काम नहीं कर रहे, परमेश्वर काम करता है। उस पवित्र आत्मा को, उस जीसस को बाबा मत समझो कि इस चर्च नहीं दूसरे चर्च, दूसरे चर्च नहीं तीसरे चर्च, bhatko mat. जहाँ हो वहाँ ईमानदारी वफादारी से बने रहो, अपने अगुओं के साथ चलो। हालेलुया। खुदा ज़रूर ब्लेस करेगा। आमीन। सभी को जय मसीह की। God bless you all.